Hello everyone, welcome back to the channel. तो फ्रेंड्स, हमारी आज की वीडियो में हम LCM निकालना सीखेंगे। हमारे पास तीन नंबर्स हैं, 30, 40 एंड 60। तो हमें least common multiple जो है वो निकालना है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सबसे पहले क्या किया है, एक वर्टिकल लाइन खींच ली है और कुछ हॉरिजॉन्टल लाइंस को ऐसे ड्रॉ कर लिया है। अब इसमें हम क्या करेंगे, इन नंबर्स को लिखेंगे। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, 30, फिर 40 और फिर क्या होगा, 60, ठीक है। यहाँ पर हमने 30, 40 एंड 60 को यहाँ पे लिख लिया। अब हमें क्या करना है कि हमें जो सबसे छोटे से छोटा नंबर है, 1 को छोड़ करके सबसे छोटा जो नंबर है उससे हमें क्या करना है, इन तीनों को डिवाइड करना है। तो हम यहाँ पर 2 से डिवाइड करेंगे इसे। यहाँ पे देखो 0 है, 0 है, 0 है, ठीक है, तीनों में 0 है। इट मीन्स कि ये 2 से डिविजिबल होगा, ठीक है। तो हम सबसे छोटा नंबर जो प्राइम नंबर है उससे हम क्या कर रहे हैं, इनको डिवाइड कर रहे हैं। जब हम 30 को 2 से डिवाइड करते हैं तो क्या होता है, 15 आता है, ठीक। और 40 को जब हम 2 से डिवाइड करते हैं तो क्या आता है, 20 आता है। 60 को जब 2 से डिवाइड करते हैं तो 30 आता है, ठीक है। अब, अब क्या करें, अब हम फिर से अब किस नंबर से डिवाइड करेंगे, यहाँ पर हम ये देखेंगे जो मेजॉरिटी है नंबर्स की वो क्या है, ये 20 है और 30 है, यानी कि इवन नंबर्स हैं। तो ये फिर फर्दर 2 से क्या हो जाएंगे, डिवाइड हो जाएंगे। तो हम फिर से क्या करेंगे, 2 से डिवाइड करेंगे। अब 15 जो है वो 2 से डिवाइड तो होगा नहीं, तो हम 15 को क्या करेंगे, एज इट इज़ उतार लेंगे, ठीक। फिर हम क्या करेंगे, 20 में हम 2 से जब डिवाइड करेंगे तो क्या आ जाएगा, 10, ठीक। 30 को जब हम 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, 15। अब हमारे पास यहाँ पे भी 15 है, यहाँ पे 15 है और यहाँ पे क्या है, 10 है, ठीक। तो अब हम क्या करेंगे, हम फिर से हम इसे क्या करेंगे, 2 से ही डिवाइड करेंगे। अब यहाँ पर क्या है, 15 को हम एज इट इज़ लिख लेंगे। अब 10 में जब 2 से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, 5 आ जाएगा। फिर 15 को यहाँ पर ये डिवाइड नहीं होगा 2 से, तो हम इसको एज इट इज़ लिख लेंगे, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो नेक्स्ट 2 के बाद जो नेक्स्ट प्राइम नंबर आता है स्मॉलेस्ट, वो क्या होता है, 3 होता है। तो हम 3 से अब इस इन सबको डिवाइड करके देखेंगे। 3 से हम जब 15 में डिवाइड करते हैं तो क्या आता है, 5, 3 5 से 15। अब 3 से 5 में डिवाइड नहीं हो सकता है तो हम 5 को एज इट इज़ उतार लेंगे। फिर हम 15 को 3 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पर फिर से क्या आ जाएगा, 5 आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, अब यहाँ पर देखो हमारे पास कौन-कौन से नंबर्स हैं, 5 5 5। अब ये 3 से भी डिवाइड नहीं हो सकता, फोर से हम डिवाइड नहीं करेंगे क्योंकि वो प्राइम नंबर नहीं है। अब थ्री के बाद जो नेक्स्ट प्राइम नंबर आता है वो कौन सा होता है? फाइव होता है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे? फाइव लिखेंगे। अब हम फाइव से जब डिवाइड करेंगे तो five ones five, five ones five, five ones five. अब यहाँ पर वन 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 आ गया। अब हमारे पास यहाँ पर फर्दर कुछ भी डिवाइड करने के लिए नहीं बचा है। अब ये नंबर्स हमारे पास इधर आ गए हैं, ये प्राइम नंबर्स हैं, ठीक। अब ये सब क्या हो गए, अब हम लिखेंगे यहाँ पे LCM is equal to, ये सारे हमारे प्राइम फैक्टर्स हो गए हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे टू, फिर ये वाला टू, फिर ये वाला टू, फिर थ्री, फिर फाइव, ठीक है। अब जो है ये हमारे पास क्या हो गया, इन नंबर्स को हमने यहाँ पे लिख लिया जो यहाँ पर आए थे। अब हम क्या करेंगे, LCM of thirty, forty and sixty is equal to कितना हो जाएगा, इन सारे नंबर्स को हम लोग क्या करेंगे, आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे। टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा क्या हो जाएगा, twenty four, twenty four into five is equal to क्या हो जाएगा, वन ट्वेंटी, ठीक। और यही हमारा क्या हो जाएगा, LCM हो जाएगा थर्टी, फोर्टी एंड सिक्सटी का, ठीक है। तो फ्रेंड्स होप करती हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। Thank you so much.